हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज बनाया मैंने खुरमा। इसे लोग शकरपारे भी बोलते हैं। ये देखिए कितना अच्छा बनके तैयार हो गया है। पूरा ये दो कटोरी मैदे से मैंने इतना सारा खुरमा बना के तैयार किया है। तो चलते हैं इसे बनाने के प्रोसेस में। तो मैंने एक कटोरी नाप रखा है, इसे दो कटोरी हम मैदा ले लेंगे। आप इसे बढ़ा या घटा सकते हैं। तो देखिए मैंने दो कटोरी मैदा ले लिया है। ये बहुत थोड़ा सा बच गया था तो उसे भी मैंने डाल दिया। लगभग दो कटोरी मैंने मैदा यूज किया है। अब इसमें डालेंगे हम रिफाइन। तो रिफाइन देखिए हम इसे भी एक नाप बना लेते हैं। तो मैंने एक बड़े चम्मच रिफाइन यूज किया है, बट मैं इसे एक बार नहीं डालूंगी, थोड़ा थोड़ा करके इसे हम डालते जाएंगे और इस तरह से हम इसे मिक्स करते जाएंगे। तो दो, दो, दो बार में मैंने इसे पूरा यूज कर लिया। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें मैंने एक चुटकी नमक यूज किया है। देखिए नमक थोड़ा सा डाल देने से टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो हम इसे मिक्स कर लेते हैं। देखिए ये अब इसमें हम पानी यूज कर रहे हैं। पानी भी हमने लगभग आधा कप यूज किया है। पानी को हम थोड़ा-थोड़ा डालते जाएंगे और इस तरह से हम मिलाते जाएंगे, क्योंकि एक बार यदि हम पानी डाल दिए तो जिस तरह से हमें डो चाहिए उस तरह से डो बनके तैयार नहीं होगा। तो देखिए इसे हम एक अच्छा डो तैयार कर रहे हैं। अब पानी की ज़रूरत नहीं है। अब इसे हमें दस मिनट तक इसे अच्छे से मसल लेना है ताकि इसका डो अच्छा से तैयार हो जाए। देखिए मैंने इसका एक अच्छे से डो तैयार किया है। अब इसे गोल कर लेंगे और गोल करने के बाद इसे हम देखिए इस तरह से हाथ से जितना संभव हो सके हम इसे फैला दिए हैं। अब इसमें थोड़ा सा हम आटा लगा देंगे और इसे एक मोटा परत हम बेल लेंगे। ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और ना ही ज़्यादा इसे मोटा करना है।
तो देखिए, हमने इसे एक मोटी परत इसे बेल लिया है। अब इसे हम कट करेंगे। तो आप जिस आकार में इसे कट कर सकते हैं, आप इसे लंबा लंबा, छोटा छोटा या तो चौकोर भी काट सकते हैं। तो हम इसे देखिए इस तरह से चाकू से हम काट लेंगे। तो हम चौकोर काट रहे हैं। तो इस तरह से हमने सारे खुरमे को कट कर लिया और इसे इस तरह से एक दूसरे से अलग कर देंगे। तो चलिए इसे हम काट लिए हैं। अब इधर हम कढ़ाई को गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद इसमें डाल देंगे रिफाइन ऑयल। आप चाहे तो घी यूज कर सकते हैं। तेल को गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद इसमें सारे खुरमे को डाल देंगे और इसे डालने के बाद तुरंत ना चलाएं, इसे हल्का सा फ्राई होने दें। उसके बाद इसे इस तरह से आप चला दें और बीच-बीच में इसे छोड़ दे। इस तरह से बीच-बीच में चलाते भी रहे ताकि एक तरफ से ना जले। हमें पूरी तरह से इसे गोल्डन फ्राई कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह। अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो मैंने इसे निकाल लिया। अब एक बड़ी कढ़ाई हम यूज कर रहे हैं, इसमें हम एक कटोरी चीनी डाल देंगे, क्योंकि हमने दो कटोरी मैदा यूज किया था तो उसका आधा हम चीनी ले रहे हैं। चीनी को हल्का सा इस तरह से हम गर्म कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधा कटोरी हम पानी डालेंगे। देखिए ज़्यादा पानी हम यूज नहीं कर रहे हैं, नहीं तो शकरपारे अच्छे नहीं बनेंगे। इसका गाढ़ा चाशनी हमें बनाना है। इससे आपका टाइम भी कम लगेगा और आपका चाशनी भी जल्दी बनके तैयार हो जाएगा। तो इसमें एक उबाल आने देते हैं। तो देखिए एक उबाल आ गया है, चाशनी बिल्कुल गाढ़ा है। तो इसी समय हम डाल देंगे सारे खुरमे को और इसे हम एक मिनट के लिए पका लेंगे। इसका सारा चाशनी जो है ना हमें सुखा देना है। तो इसे हम बीच-बीच में चला भी देंगे। देखिए ये लगभग इसका चाशनी सूख गया है, फिर भी हम इसे कम से कम आधा मिनट के लिए और चलाएंगे। देखिए हमने इसे अच्छे से चलाया है और ये लगभग बनके तैयार हो गया है। अब इसे हल्का ठंडा होने देंगे। दस मिनट के बाद देखिए ये बनके तैयार हो गया है।